Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Jharkhand GK special series की ये क्लास नंबर 12 है। 11 क्लासेस हो चुकी हैं, आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लेना। MCQ form में हम लोगों ने क्वेश्चंस को कवर किया है। आज हम लोग टॉप 25 प्लस क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं, जिसमें इंपॉर्टेंट MCQ through PYQs हैं विद एक्सप्लेनेशन। इस क्लास को हम करेंगे। अगर आप JSSC, JPSC and other exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें झारखंड GK पूछा जाएगा तो आप इस सेशन को लगा सकते हैं, ठीक है। और जैसे आप यहाँ पर AM देख रहे हैं, लेकिन ये क्लास PM 7 PM में अपलोड होगी। मैं जब स्लाइड बना रही थी तो मुझे लगा था कि ये मॉर्निंग में क्लास को अपलोड कर दूँगी, ठीक है, लेकिन फिर बाद में मैं सोची तो मुझे शाम में ही अपलोड करना सही लगा, तो ये इवनिंग में ही अपलोड हो रही है अभी आप जो देख रहे हैं। Then चलो फिर अभी स्टार्ट करते हैं क्लास को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है यहाँ पर, उरांव जनजाति के लोग दक्षिण भारत से आकर सर्वप्रथम कहाँ आकर बस गए थे? संथाल परगना में, हजारीबाग के पठार में, रोहतास की पहाड़ियों में और उपरोक्त में से कोई नहीं। अगर आप अभी जैसे स्ट्रीमिंग में ये क्लास चल रही है, ठीक है, आप देख रहे हैं तो लाइव जो चैट है वो ओपन रहता है, तो आप वहाँ पर आंसर करते करते जाएंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट का ऑप्शन थर्ड, जो कि है रोहतास की पहाड़ियों में आकर के बस गए थे सबसे पहले उरांव जनजाति के लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, सेकंड नंबर, कहाँ पर जैन धर्म के 20 तीर्थकरों को मोक्ष प्राप्त हुई थी? संथाल परगना में, हजारीबाग के पठार में, रोहतास की पहाड़ियों में और पारसनाथ की पहाड़ियों पर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 4, जो कि है पारसनाथ की पहाड़ियों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, कनिष्क के समय में सिक्के झारखंड में कौन से जिले से मिला है? देखो, कनिष्क के समय में झारखंड में सिक्के बहुत अधिक मिले थे, ठीक है, तो कौन से जिले से मिला है? गोड्डा एवं पाकुड़, सिंहभूम एवं रांची, रांची एवं गुमला, सिंहभूम एवं बोकारो। आपको आंसर करना है कमेंट सेक्शन में, और मैं तो आंसर आपको बताऊंगी ही। मेरे बताने से पहले अगर आप करते हैं, आप देखो आंसर करो, गलत होगा कोई बात नहीं, लेकिन मैं बताऊंगी तब तो करेक्ट हो जाएगा ना, तो हम लोग गलतियों से ही सीखते हैं। ओके, तो थर्ड नंबर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा ये रांची और सिंहभूम जिले में जो है सिक्के बहुत अधिक मिले थे। ओके, तो कनिष्क जो है कौन से वंश से बिलोंग करते हैं, संबंधित हैं? तो ये कुषाण वंश से, ठीक है, ये आप लोग नोट डाउन कर लेना, कुषाण वंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं अभी हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर्थ, जो कि है क्वेश्चन जो है, रामगढ़ राज्य की स्थापना किसने की थी? देखो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है, यहाँ पर रामगढ़ राज्य उस टाइम राज्य में आता था और अभी ज़िले में ये कन्वर्ट, मतलब ज़िलों में ये आता है, ठीक है। रामगढ़ एक ज़िला है झारखंड में, जो कि 2007 को इसका गठन हुआ था, तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, जिला और राज्य अलग है। ओके, तो इसका राइट आंसर होगा, पहले तो ऑप्शंस को हम लोग देखते हैं। सिंहदेव है, अपिल देव है, बाघदेव है और अर्जुन देव है। तो right answer will be the option third होगा, जो कि है बाघदेव, ठीक है। और बाघदेव और सिंहदेव जो है ना, जैसे आप ऑप्शन में यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर सिंहदेव है और बाघदेव है, ये दोनों ना भाई हैं, ठीक है। तो दोनों ने मिलकर 21 जो परगना है ना, परगनों पर अधिकार कर लिया था और दोनों भाई जो हैं नागवंशी राजाओं के सामंत थे, ठीक है। तो नाम देख रहे हो कैसे है यहाँ पर, सिंहदेव है, बाघदेव है। तो चलो फिर अब देखते हैं। और इन्होंने ना सीसिया को इन्होंने अपनी राजधानी बनाया था, ठीक है, नोट डाउन कर लेना। उस टाइम जो राजधानी था सीसिया था, इसको लिख लेना या फिर आप माइंड में सेट कर लो। क्वेश्चन नंबर 5 है, मौर्य सम्राट के 13वें शिलालेख के निम्न में से, सॉरी क्वेश्चन नंबर 5 फिर से हम लोग पढ़ते हैं। मौर्य सम्राट के 13वें शिलालेख में निम्न में से कौन सी जनजाति का विवरण है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सेकंड, जो कि है आटविक है, ठीक है। ये एक जनजाति है जिसका विवरण यहाँ पर किया गया है। और मौर्य वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक कौन था? तो नोट डाउन कर लेना, ये चंद्रगुप्त मौर्य। ओके, चंद्रगुप्त होगा यहाँ पर, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। इसे लिख लेना, मैं जो बोल रही हूँ ओरली, यहाँ पर लिखने का नहीं हो रहा है। और चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? तो ये चाणक्य थे, चाणक्य होगा इसका आंसर, ठीक है। तो ऐसे ही एक क्वेश्चन में हम लोग रिलेटेड फैक्ट्स को भी देखते हुए चलेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 6 नंबर, औरंगजेब के समय झारखंड का कौन सा जिला मुगल सत्ता से बाहर था? मुगल जो सत्ता चला था उस टाइम में वो जिला इंक्लूड नहीं था उसमें, ठीक है, उससे बाहर में था। ये JSSC 2017 का क्वेश्चन है। छोटा नागपुर, बोकारो, रांची, धनबाद। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 4, जो कि है धनबाद जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है 7 नंबर, अपना गांव अपना राज, दूर भगाओ विदेशी राज, यह नारा किसने दिया था? JPSC 2007 का ये क्वेश्चन है। ऑप्शंस को पहले देखते हैं हम लोग यहाँ पर।
मुकुंद सिंह, रघुनाथ महतो, विष्णु मानकी, बुंडू मुंडा है। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन सेकेंड, जो कि है रघुनाथ महतो है, ठीक है। और इन्होंने कब दिया था? तो 1769 में। और रघुनाथ महतो चुआर विद्रोह से संबंध रखते हैं। क्लियर हो गया ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 8 नंबर, हजारीबाग में असहयोग आंदोलन के दौरान इनमें से झारखंड की कौन सी महिला ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था? देखो झारखंड की ऐसी बहुत सारी महिलाएं हैं जिन्होंने जो राष्ट्रीय आंदोलन हुआ था ना इसमें सहयोग दिया था अपना। तो यहाँ पर बताना है कि हजारीबाग में असहयोग आंदोलन के दौरान में, ओके। ऑप्शंस देखिए यहाँ पर सरस्वती देवी, लीलावती देवी, प्रेमावती देवी और शैल बाला। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन फर्स्ट, जो कि है सरस्वती देवी है, ठीक है। इन्होंने भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भी भाग लिया था और 11 अगस्त 1942 को हजारीबाग में एक विशाल जुलूस का नेतृत्व किया था। किसने? सरस्वती देवी ने। और इसीलिए जो है ना इन्हें गिरफ्तार करके भागलपुर जेल में, भागलपुर जो जेल है भागलपुर में, वहाँ पर भेज दिया गया था, ठीक है। ये क्लियर हो गया और आप लिख लेना कहीं पर अगर याद नहीं रहेगा तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और एक यहाँ पर मैं क्वेश्चन आपको ऑरली पूछ रही हूँ। तो भागलपुर में किसे फांसी की सज़ा दी गई थी? वो एक स्वतंत्रता सेनानी है झारखंड के, आप नाम बताना उसका, ठीक है। और बरगद के पेड़ पर उन्हें लटकाकर फांसी दी गई थी, नाम आप कमेंट सेक्शन में बता देना। नेक्स्ट है 9 नंबर क्वेश्चन, बिरसा मुंडा की मृत्यु किस रोग से हुई थी? कैंसर से, पीलिया से, मलेरिया या फिर हैजा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर्थ, जो कि है हैजा से इनकी मृत्यु हो गई थी। और कहाँ पर हुई थी? तो रांची के जो जेल है ना यहाँ पर इनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और हम लोग देख लेते हैं मृत्यु कब हुई थी, तो ये 9 जून 1900 को है ना, 1900 में। और ये मतलब इनकी जो मृत्यु है ना ये 25 वर्ष की उम्र में हुई थी। और बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? तो 15 नवंबर 1875 ईस्वी में जन्म हुआ था। कहाँ पर? तो खूंटी जिले के उलीहातू गांव में हुआ था, ठीक है। और बिरसा मुंडा का बचपन का नाम क्या था? तो ये दाऊद मुंडा था, इसको आप लिख लेना, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, दाऊद मुंडा था। और क्या क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है? तो बिरसा मुंडा को ही धरती आबा के नाम से भी जाना जाता था, ठीक है। यहाँ पर बिरसा मुंडा के बारे में हम लोग इतने ही कवर करेंगे। और मुंडा विद्रोह जब हम लोग देखेंगे क्वेश्चन कोई आएगा तो वहाँ पर उससे रिलेटेड हम लोग डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 10, किस क्रम की चट्टानों को धात्विक खनिजों का भंडार गृह कहा जाता है? विंध्यन क्रम है, कड़प्पा क्रम है, धारवाड़ है, आर्कियन क्रम है। तो राइट आंसर इसका ऑप्शन थर्ड जो कि है धारवाड़ क्रम है, ठीक है। और ये कहाँ पर पाई जाती है? तो कोल्हान वाला क्षेत्र जो है ना, यहाँ पर ये चट्टानें मिलती हैं और कोल्हान की जो उच्च भूमि क्षेत्र है यहाँ पर पाए जाते हैं। और लोह की प्रमुखता के कारण लोह क्रम की चट्टानें भी इसे कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है 11 नंबर, अभ्रक प्रधान लाल मृदा कहाँ पाई जाती है? सिमडेगा, सरायकेला खरसावां, धनबाद या फिर कोडरमा। देखो आप कॉमन सेंस लगा करके भी क्वेश्चन का राइट आंसर कर सकते हैं। अभ्रक प्रधान देश कौन सा, सॉरी जो जिला है वो कौन सा है, किसको हम अभ्रक नगरी के नाम से जानते हैं? तो that is Koderma जिला होगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर क्या होगा? ये कोडरमा होगा। Option 4 will be the right answer. Question number 12 है, गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। झारखंड में बहुत सारी नदियाँ बहती है, बड़ी नदियाँ हैं, छोटी नदियाँ हैं। मैं रिवर झारखंड की जो रिवर सिस्टम है कंप्लीट आपका प्रैक्टिस कराई हूँ, क्लास नहीं देखी है तो आप कर लेंगे, ठीक है। और एग्जामिनर भी अभी बहुत चालाक हो गया है, तो जो नदियाँ जैसे कि बराकर, दामोदर, ये हर किसी को पता है इसके बारे में, लेकिन झारखंड में बहने वाली छोटी नदियों के बारे में थोड़ा कम नॉलेज होता है स्टूडेंट्स के पास, तो एग्जामिनर ना वहीं से क्वेश्चन उठा के पूछ देता है। तो हम उस क्लास में सारे क्वेश्चंस को कवर किए हैं जो छोटी नदियों से रिलेटेड हैं और बड़ी नदियां, सबको आप उस क्लास को ज़रूर से देखना। और ये जो गुमानी नदी है ना, झारखंड में बहती है, लेकिन ये छोटी नदी है, ये कहाँ से निकलती है, ये चीज़ हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। इससे पहले जो मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताई वो आपको मैं बता रही थी, क्लास हुआ है, प्रैक्टिस कर लो वहाँ से, और कर लिए हैं तो कोई बात नहीं, अच्छी बात है आपके लिए, ठीक है ना। यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा देखते हैं, चलो। तो ये गुमानी नदी जो है ना, ये राजमहल की पहाड़ियों से निकलती है, तो option first will be the right answer, Rajmahal की पहाड़ियाँ। और ये कहाँ पर है, आप मेरे को डिस्ट्रिक्ट का नाम कमेंट करके बताना। देखो कमेंट करोगे ना, इसमें मुझे कुछ लाभ नहीं मिलने वाला है, आप ही को बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। आपको याद रहेगा वो चीज़ कि हाँ मैं कहीं पर जा कर के ये चीज़ लिखी थी या फिर लिखा था, कमेंट किया था, ओके। तो इसका राइट आंसर होगा राजमहल की पहाड़ियों से। और ऑप्शन देखो, लातेहार के टोरी से कौन सी नदी निकलती है? तो ये दामोदर नदी निकलती है, जो झारखंड की सबसे लंबी और बड़ी नदी है। और रांची नगरी से दो नदियां निकलती है, एक दक्षिणी कोयल निकलती है, एक स्वर्णरेखा नदी निकलती है। स्वर्णरेखा नदी ऐसी नदी है जो डायरेक्ट बंगाल की खाड़ी में गिरती है, ठीक है। और बिहार मुंगेर से कौन सी नदी निकलती है? तो ये अजय नदी बिहार मुंगेर से निकलती है, लेकिन ये बिहार से निकल करके झारखंड राज्य में ये प्रवेश कर जाती है। तो ये सब बहुत ही डिटेल में हम लोगों ने कवर किया है, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगी उस क्लास को ज़रूर से देखें और सीरीज़ में ना कंटिन्यू आप बने रहें ताकि रिवीजन आपका मल्टीपल टाइम होता रहेगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है 13 नंबर, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य निम्न में से कौन सा है? क्वेश्चन आराम से ध्यान से आपको पढ़ना है। यहाँ पर भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से हम लोगों को बताना है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड होगा, जो कि ये महुआ, यहाँ पर टांड होगा कि महुआ डांड होगा, आप कमेंट करके मुझे बताना, ठीक है। मैं बहुत ही कंफ्यूज थी यहाँ पर। तो महुआ टांड वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा वन्य जीव अभ्यारण्य है, ठीक है। और ये कहाँ पर है? तो ये लातेहार जिले में है, नोट डाउन कर लेना, लातेहार में है ये। और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1976 में स्थापना किया गया था, ठीक है। और यहाँ पर भेड़िए अधिक पाए जाते हैं और हिरण, ओके। और क्षेत्रफल आप लिख ही लो यहाँ पर, जब ये क्वेश्चन आ ही गया है तो 63.2 क्या हो रहा है, 63.25 किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। ये क्षेत्रफल एरिया है यहाँ का। अब लावालोंग वन्य जीव अभ्यारण्य है, तो इसके बारे में थोड़ा सा बस देख लेते हैं कि कौन से ज़िले में है। तो लावालोंग वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ना ये चतरा ज़िले में है। और ये दलमा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये ईस्ट सिंहभूम में है। हजारीबाग वाला आप कमेंट करके मुझे बता देना। नेक्स्ट है 14 नंबर क्वेश्चन, झारखंड राज्य में प्राप्त होने वाले कौन से अभ्रक को रूबी अभ्रक कहा जाता है? सचिवालय सहायक जो एग्ज़ाम हुआ था ये 2012 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो पीला, सफ़ेद, काला या फिर लाल। Right answer will be the option second, जो कि है सफ़ेद, ओके। नेक्स्ट है 15 नंबर क्वेश्चन, सीमेंट उद्योग के लिए कच्चे माल की उपलब्धता इनमें से कौन से राज्य में प्रचुर मात्रा में मिलती है? ठीक है, तो आप आंसर करो इसका, आंध्र प्रदेश, बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़। तो right answer will be the option third, जो कि है झारखंड, ठीक है। और यहाँ पर मेरा आपसे एक क्वेश्चन है, जो ये चार स्टेट हैं, ठीक है, चार यहाँ पर आप स्टेट देख रहे हैं, इनमें से कौन सा ऐसा स्टेट है जिसकी बाउंड्री टच नहीं होती है? झारखंड की जो बाउंड्री है, सीमा है, उसकी स्पर्श नहीं होती है? तो आंसर आप करोगे, ठीक है। अच्छा चलो मैं ही यहाँ पर बता देती हूँ। छत्तीसगढ़ से तो बाउंड्री शेयर होता है, बिहार झारखंड तो है ही राज्य हमारा, बिहार से भी होता है। तो इसका जो मैं क्वेश्चन पूछी उसका राइट आंसर यहाँ पर होगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है 16 नंबर, झारखंड राज्य का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन इनमें से कौन सा है? रांची, टाटानगर, धनबाद और गिरिडीह। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन थर्ड, जो कि है धनबाद है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर रेल मंडल झारखंड में कितने हैं इसको देख लेंगे। आपसे क्वेश्चन अगर ये पूछे कि झारखंड राज्य में कितने रेल मंडल हैं तो आपका आंसर होना चाहिए 3 रेल मंडल हैं। कौन कौन से ये भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी। तो चक्रधरपुर जिसको CKP बोला जाता है, ठीक है, ये एरिया से मैं बिलोंग करती हूँ। और दूसरा होगा धनबाद, सॉरी रांची होगा, रांची होगा और ये धनबाद होगा, ठीक है। ये 3 रेल मंडल झारखंड में है। और झारखंड से होकर गुजरने वाला पहला रेल मार्ग जो है ना, ये 1854 ईस्वी को बिछाया गया था, ठीक है। और ये कोलकाता से रानीगंज तक था, कितना 180 किलोमीटर। इस चीज़ को नोट डाउन कर लेना। और ये क्वेश्चन हम लोगों ने किया है पहले के सेशन में, ठीक है। चलो फिर नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17, झारखंड राज्य में वर्तमान में कितने नगर निगम है? वर्तमान में अभी बताना है, तो right answer will be the option 4, that is 9 है। 9 नगर निगम है। कौन कौन से हैं मैं आपको ओरली नाम बता रही हूँ, यहाँ पर मैं मतलब जगह नहीं होगा, ठीक है, 9 जो नाम है वो लिखने का। तो सबसे पहले आप लिख लेना, मैं आपको बता रही हूँ यहाँ पर धनबाद, सॉरी रांची आप लिख लो पहले, ये हमारा राजधानी। Then Dhanbad लिखना, ठीक है, धनबाद। फिर आता है देवघर, मैं फर्स्ट लेटर लिख रही हूँ। फिर आता है चास, आदित्यपुर, फिर गिरिडीह, हजारीबाग, मेदिनीनगर और मानगो, ठीक है। ये रांची, धनबाद, देवघर, चास, आदित्यपुर, गिरिडीह, हजारीबाग, मानगो और मेदिनीनगर, ये 9 जो हैं नगर निगम है अभी वर्तमान में झारखंड में। और राज्य गठन के समय एकमात्र यानी कि एक ही नगर निगम था, वो कौन सा था? रांची नगर निगम था। और ये बिहार जब अलग नहीं हुआ था ना बिहार से झारखंड, उस टाइम ये बना हुआ था, ठीक है। और ये नगर निगम कब बना था? जब अविभाजित बिहार था उस टाइम। आप लिख लेना 15 सितंबर 19, लिख लो यहाँ पर 15 सितंबर 1979 को, ठीक है। नेक्स्ट है 18 नंबर क्वेश्चन, रांची ज़िले की साक्षरता दर कितने प्रतिशत है? कितना प्रतिशत है रांची ज़िले का लिटरेसी रेट? तो right answer will be the option third, जो कि है 76.06% है। आपसे क्वेश्चन ये पूछ दिया जाए कि सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है, तो राइट आंसर आपका यही होना चाहिए, रांची है, ठीक है। और इसी रांची ज़िले को जलप्रपातों का शहर भी कहा जाता है। आपसे मेरा ये क्वेश्चन है, आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों नहीं करते हैं। सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला मैं आपको बताई रांची, तो कम साक्षरता दर वाला जिला का नाम आपको बताना है, ठीक है। आपको देखो नहीं आता है ना तो ऐसे ही छोड़ के भागना नहीं है, आप सर्च करो, गूगल में सर्च करो, वहाँ पे आपको मिलेगा, आप वहाँ पर ढूंढेंगे क्वेश्चन का आंसर तो वो ना माइंड में सेट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 नंबर, नाट्यांचल नामक संस्था कहाँ स्थित है? हजारीबाग, रांची, धनबाद, गिरिडीह। 19 का करेक्ट आंसर होगा ये हजारीबाग में स्थित है, option first right answer. 20 number question है, सोहराय पर्व के तीसरे दिन की पूजा विधि को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जो पर्व है ना, ये पर्व 5 दिन तक मनाया जाता है, 5 दिनों तक ये पर्व चलता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको स्पेसिफाई कर दिया है कि तीसरे दिन की जो पूजा है वो पूजा विधि को कौन से नाम से हम जानते हैं? जाहिर एरा, गोहाल पूजा, जाले या फिर संटाऊ। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन 4 होगा, संटाऊ के नाम से जाना जाता है, ठीक है। इससे पहले हम लोगों ने क्वेश्चन किया हुआ था कि सोहराय पर्व जो है कौन सी जनजाति मनाती है। तो देखो बुक में ना यहाँ पर मुंडा जनजाति है, लेकिन दो बच्चों ने, दो स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि संथाल जनजातियों का ये प्रमुख त्यौहार है। तो देखो ऐसे मतलब हो सकता है कि मैं भी गलत हो सकती हूँ, तो एक बार आप लोग ज़रूर से सर्च कर लेना। लेकिन बुक में क्या दिया हुआ है, मुंडा जनजातियों का ये प्रमुख त्यौहार है, मुंडा जनजातियों के द्वारा ये जो सोहराय पर्व है ये मनाया जाता है, ठीक है। और ये पर्व 5 दिनों तक मनाया जाता है। तो चलो हम लोग देख लेते हैं, पहला दिन जो मनाते हैं उसको क्या कहते हैं। तो जाहिर एरा जो पहला दिन मनाया जाता है उसको कहा जाता है, दूसरे दिन गोहाल पूजा और तीसरे दिन संटाऊ। अभी ये क्वेश्चन का आंसर हम लोगों ने किया। चौथे दिन जो है ये जाले होता है, ठीक है। और पांचवें दिन ना भोज यानी कि पार्टी चलता है, ठीक है। और इसमें क्या होता है पशुओं, और एक पॉइंट यहाँ पर लिख लेना स्टार मार्क करके, इसमें पशुओं को पखवा भी खिलाया जाता है, ठीक है। और ये जो सोहराय पर्व है ना, ये देखो झारखंड में तो मनाया जाता ही है, इसके साथ साथ ये ओडिशा में भी मनाया जाता है, वेस्ट बंगाल में भी मनाया जाता है और बिहार में भी ये पर्व मनाया जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं 21 नंबर क्वेश्चन, संथाल परगना के संपूर्ण क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जाती है? ये आपको क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है, तो आप आंसर कर सकते हैं। Third will be the right answer. देखो भारतीय संविधान के अनुसूची 8 में कितने लैंग्वेजेस हैं? 22 लैंग्वेज है। इसमें से एक भाषा है कौन सी? तो ये संथाली भाषा है। 22 भाषाओं में एक भाषा संथाली भाषा भी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 22 नंबर क्वेश्चन, जो कि है मुंडारी लोक कथाएं, ये पुस्तक है, ठीक है। मुंडारी लोक कथाएं पुस्तक किसने लिखी है? JSSC 2015 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो राइट आंसर होगा जगदीश त्रिगुणायत होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 23 नंबर, संथाल जनजाति के सर्वोच्च देवता को क्या कहा जाता है? बुरु बोंगा, सिंह बोंगा, मारांग बुरु और इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन थर्ड होगा, जो कि है मारांग बुरु। अच्छा, झारखंड में जो हैं, जो झारखंड, यहाँ पर तो झारखंड की जो तैयारी करें वही है। एक गाना करके था जो कि मारांग बुरु आमदो ओकारे ऐसे करके एक संथाली गाना है, ठीक है। मुझे उतना आता नहीं है, लेकिन उसमें मेरे को आज जब मैं एक क्वेश्चन ढूंढ रही थी ना, तब मुझे मतलब पता लगा कि मारांग बुरु का मतलब क्या होता है। बहुत किसी को आज ये पता लगा होगा, ठीक है ना। गाना नहीं सुने तो सर्च कर लेना यूट्यूब में। तो संथाल जनजाति के सर्वोच्च देवता को क्या कहा जाता है? मारांग बुरु कहा जाता है और ठाकुर भी कहा जाता है, ठीक है। इस चीज़ को नोट डाउन कर लेना। 24 नंबर क्वेश्चन है, उरांव जनजाति के लोग मिश्रित धर्म को मानते हैं, ठीक है। इनका प्रमुख देवता को क्या कहा जाता है? अभी हम लोग संथाल जनजाति के प्रमुख देवता को देखें जो मारांग बुरु है, तो यहाँ पर उरांव जनजाति का पूछा है, तो इसका राइट आंसर देखते हैं। ऑप्शन पहले बुरु बोंगा, धर्मेश, मारांग बुरु और इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसका होगा 24 का धर्मेश होगा, ठीक है। ऑप्शन सेकंड जो है ये राइट आंसर होगा, धर्मेश सिंह बोंगा जो है ये राइट आंसर होगा। और इसमें ना सूर्य का ये जो है ना, ये सूर्य का प्रतीक है, ठीक है। और सिंह बोंगा हो जनजाति के सर्वोच्च देवता को कहा जाता है। आप इस चीज़ को नोट डाउन कर लेना। देखो उरांव और बहुत सारे ऐसे देवता है ना, नाम सेम हो सकता है, जैसे कि यहाँ पर उरांव जनजाति का यहाँ सिंह बोंगा हो गया, तो हो जनजाति जो है ना, इसके भी सर्वोच्च देवता को क्या कहा जाता है? तो सिंह बोंगा कहा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं 25 नंबर क्वेश्चन, ढेलकी और दूध किस जनजाति का वर्ग है? कौन सा जनजाति है कौन सा जनजाति का वर्ग है यहाँ पर ही बताना है। तो राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन थर्ड होगा जो कि है खड़िया है, ठीक है। और मेरा आपसे क्वेश्चन है यहाँ पर, जो झारखंड की अल्पसंख्यक जनजाति कौन सी है, आप कमेंट करना और मैं आपको आंसर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगी, ठीक है। तो ये थे 25 क्वेश्चंस और ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ। और अपने फ्रेंड्स में ये क्लास को ज़रूर से शेयर कर देना। और ये जो क्लास है 7 बजे इवनिंग और 7 बजे मॉर्निंग में क्लास होगी। ओके, आप पूरी कोशिश करना कि आप 7 बजे ही आकर के क्लास को करें, जीके के क्वेश्चंस को यहाँ पर अटेम्प्ट करें, जिससे आपकी पकड़ जीके में, जो झारखंड जीके है इसमें और भी स्ट्रॉन्ग हो जाए। JSSC में 40 क्वेश्चंस आने वाले हैं, हमें 35 से ऊपर इसको मतलब क्वेश्चंस को सही करना है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।